हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं NN Sports, मैं हूं रवीश। और टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी, जो कि भारत के रेगुलर विकेट कीपर भी रहे, विकेट कीपर बल्लेबाज भी रहे, फिनिशर भी रहे, वो कब मैदान में वापसी करेंगे ये कुछ भी साफ नहीं है। बीसीसीआई की कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में धोनी का नाम नहीं है। ऐसे में खबर तो यही आ रही है कि शायद धोनी अब ब्लू जर्सी में मैदान में वापसी नहीं करेंगे। धोनी की अनुपस्थिति में भारत ने कई विकेट कीपर्स को आजमाया, जिसमें सबसे पहला नाम आता है Rishabh Pant का। लेकिन Rishabh Pant की बल्लेबाजी को देखकर कई बार ऐसा लगता है कि वो भी टीम मैनेजमेंट का भरोसा जीतने में नाकाम रहे। ऐसे में एक ऐसा खिलाड़ी सामने आया है जो बल्लेबाजी भी धमाकेदार कर सकता है और विकेट के पीछे तेज तर्रार तरीके से गिल्लियां भी बिखेर सकता है। कौन है वो खिलाड़ी, आइए आपको बताते हैं। हम बात कर रहे हैं KL Rahul की। जी हां, लोकेश राहुल ही वो बल्लेबाज हैं जो धोनी की जगह लेने के लिए इस वक्त सबसे बड़े दावेदार बनकर उभरे हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चल रही 3 वनडे मैच की सीरीज के पहले मैच में Rishabh Pant के सिर में चोट लग गई थी। इसके बाद KL Rahul ने ही टीम इंडिया की ओर से विकेट कीपिंग की। इसके बाद दूसरे मैच में भी राहुल ने ही विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी संभाली। राहुल बल्लेबाजी तो इस वक्त शानदार कर ही रहे हैं, लेकिन जैसे ही उन्हें विकेट कीपिंग का मौका मिला तो वहां भी उन्होंने कमाल दिखा दिया। लोकेश राहुल की खास बात यह है कि वो बतौर ओपनर तो अपना डंका बजा ही चुके हैं, लेकिन नंबर 3, 4, 5 पर भी वो बल्लेबाजी कर सकते हैं। आइए आपको बताते हैं कि लोकेश राहुल ने किस बैटिंग ऑर्डर पर कितनी बल्लेबाजी की है और कितने रन बनाए हैं। दूसरे वनडे में राहुल ने 5वें नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए 52 गेंदों पर 80 रन की पारी खेली, जिससे भारत 6 विकेट पर 340 रन का स्कोर बनाने में कामयाब रहा और उसने मैच 36 रन से जीता। राहुल ने पहले वनडे में कप्तान विराट कोहली की जगह नंबर 3 पर बल्लेबाजी की थी और 61 गेंदों पर 47 रन बनाए थे। मैच के बाद राहुल ने बताया कि वो स्टीव स्मिथ, केन विलियमसन और एबी डिविलियर्स की बल्लेबाजी के वीडियो देख रहे थे कि मिडिल ऑर्डर में कैसे बल्लेबाजी की जाती है। वो अब तक 17 बार सलामी बल्लेबाज, 3 बार तीसरे नंबर, 4 बार चौथे नंबर, 2 बार पांचवें और 1 बार छठे नंबर पर बल्लेबाजी के लिए उतरे हैं। इससे पहले आखिरी बार वो अगस्त 2017 में श्रीलंका के खिलाफ नंबर 5 पर उतरे थे। इससे समझा जा सकता है कि वो किस तरह के बल्लेबाज हैं। लोकेश राहुल अंडर 19 वर्ल्ड कप में भी विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी संभाल चुके हैं। वो अपनी टीम कर्नाटक के लिए भी विकेट कीपिंग कर चुके हैं और आईपीएल में किंग्स 11 पंजाब के लिए भी विकेट कीपिंग कर चुके हैं। इस बार लोकेश राहुल किंग्स 11 पंजाब के कप्तान भी हैं। ऐसे में उनसे उम्मीदें काफी बढ़ जाती हैं। दूसरे मैच की बात करें तो 15 ओवर में ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 1 विकेट के नुकसान पर 82 रन हो चुका था। इसके बाद 16वां ओवर फेंकने आए रविंद्र जडेजा। पहली गेंद पर कप्तान एरोन फिंच ने जोरदार शॉट लगाने का प्रयास किया, वो चूक गए और गेंद विकेटकीपर KL Rahul के हाथों में चली गई। बस फिर क्या था, फिंच चूक गए लेकिन राहुल नहीं चूके और उन्होंने फिंच की गिल्लियां बिखेर दी। ऑनफील्ड अंपायर फैसला नहीं ले पाए तो तीसरे अंपायर पर निर्णय छोड़ा गया। अंपायर ने काफी देर तक रिप्ले देखा और आउट करार दे दिया। KL Rahul ने जिस तरह से फिंच की गिल्लियां बिखेरी, उससे एक बार फिर पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की याद आ गई। कुछ इसी तरह से धोनी भी बल्लेबाजों की गिल्लियां बिखेर देते थे। KL Rahul का एक कमाल देखकर हर कोई हैरान था। धोनी अगर ये मैच देख रहे होंगे तो वो निश्चित तौर पर खुश होंगे कि Rishabh Pant न सही, लेकिन राहुल जरूर उनके नक्शे कदम पर चल रहे हैं। लोकेश राहुल जिस तरीके की परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं उससे वो लंबी रेस के घोड़े नजर आते हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज में तो विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी संभाल ही रहे हैं। अब देखना यह है कि न्यूजीलैंड दौरे पर क्या वो टीम मैनेजमेंट की फर्स्ट चॉइस विकेट कीपर होते हैं या नहीं। और ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे YouTube sports channel NN Sports को सब्सक्राइब कर सकते हैं। NN Sports के नाम से हमारा फेसबुक का पेज है, उसको लाइक कर सकते हैं, कमेंट भी कर सकते हैं।